हेलो दोस्तों, मैं विजय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel S2E info पर। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसी सेविंग स्कीम के बारे में जिसके अंदर काफी अच्छे रिटर्न मिलते हैं और ये स्कीम जो है हमारे देश के जो वरिष्ठ नागरिक हैं उनके लिए ये काफी फायदेमंद है। इस स्कीम में जो रिटर्न मिलता है वो बैंक के अंदर जो सेविंग अकाउंट होता है उससे ज्यादा मिलता है, आप जो एफडी कराते हैं उससे ज्यादा मिलता है। तो जी हाँ, तो आज हम बात करेंगे Senior Citizen Savings Scheme की। इस वीडियो में मैं आपको Senior Citizen Savings Scheme या फिर वरिष्ठ नागरिक बचत योजना, मैं आपको इस स्कीम के बारे में पूरा डिटेल में समझाऊंगा और हिंदी में आपको बताऊंगा कि कौन एलिजिबल है, कितना अमाउंट आप डाल सकते हैं, कितने अवधि तक या कितने टाइम पीरियड तक आप इसको लॉक करेंगे, अगर आप पहले पैसा निकालेंगे तो कितना पैसा कटेगा। आज की इस वीडियो में मैं आपको पूरी डिटेल में सारी जानकारी दूंगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा, बेल आइकन को अभी प्रेस कर दो ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं Senior Citizen Savings Scheme SCSS। जी हाँ, इस योजना में बेसिकली क्या है, 2023-24 का जो फाइनेंशियल ईयर है जो अभी चल रहा है, क्वार्टर वन में सबसे ज्यादा ब्याज दर फाइनल करी गई है और जो कि है 8.2%। ये जो ब्याज दर होती है क्वार्टरली जो है इसकी समीक्षा करी जाती है, इसकी एनालिसिस करी जाती है और क्वार्टरली जो है Senior Citizen Savings Scheme की जो ब्याज दर है वो फाइनल होती है। इसका मतलब आपको क्वार्टरली पैसा मिलता है, ब्याज का जो पैसा मिलेगा क्वार्टरली मिलेगा। इसके बारे में हम डिटेल में अभी समझेंगे। अब इसकी योग्यताएं की शर्त यानी कि जो एलिजिबिलिटी कंडीशंस हैं वो क्या-क्या है। जो लोग 60 साल की उम्र पूरी कर चुके हैं वो भारतीय नागरिक Senior Citizen Savings Account खोल सकते हैं। इसके बाद कुछ ऐसे लोग हैं जो 55 से 60 के बीच में वीआरएस ले लेते हैं, वो भी जो है इस अकाउंट को ओपन करा सकते हैं। रक्षा विभाग यानी कि डिफेंस के कर्मचारी जिन्होंने 50 साल की उम्र पर भी कुछ रिटायरमेंट लिया होगा तो वो भी इस अकाउंट को खुलवा सकते हैं 50 साल के बाद, ये ध्यान रखना। इसके बाद ऐसे कर्मचारी जो 60 साल की उम्र से पहले अपना अकाउंट खुलवाना चाहते हैं तो उनको क्या करना है, मान लो उनको आज जो है रिटायरमेंट बेनिफिट मिला तो उनको एक महीने के अंदर अंदर आवेदन करना होगा। ये इसकी टर्म्स एंड कंडीशन है अगर आप 60 साल से पहले ये अकाउंट खुलवाना चाहते हैं। इसमें एचयूएफ और एनआरआई जो वरिष्ठ नागरिक है वो एलिजिबल नहीं है। आगे बात करते हैं इसमें योजना में निवेश करने के लाभ। भाई लाभ क्या क्या है, गारंटीड रिटर्न है, सेफ है ये, उच्च ब्याज दर है 8.2 परसेंट, जैसा कि मैंने अभी बताया। क्वार्टरली इसमें मिलता है आपको ये ब्याज, और टैक्स में आपको छूट मिलेगी, ये तो आप सभी को पता है। सरल सरल निवेश प्रक्रिया, यानी कि आप जो इजीली इस अकाउंट को खुलवा सकते हैं, किसी बैंक में जाकर के खुलवा सकते हैं, डाकघर में जाकर के खुलवा सकते हैं। ये भी मैंने बता दिया क्वार्टरली इंटरेस्ट पे आउट, यानी कि आपको जो पे आउट मिलेगा वो क्वार्टरली मिलेगा। इसके बाद मैच्योर होने से पहले पैसे निकालना, अगर आपको आवश्यकता है, पहले आप पहले पैसा निकालना चाहते हैं, तो मान लीजिए आपने आज जो है अकाउंट खुलवाया, तो आपने एक साल के अंदर अगर ये पैसा निकाला तो आपको कोई ब्याज का पैसा नहीं मिलेगा, इसमें जो है कटौती हो जाएगी। इसके बाद अगर आप एक साल और दो साल के बीच में पैसा निकालते हैं तो जो भी आपका जमा पैसा है विद इंटरेस्ट पिछले एक साल का मिला होगा, तो उसमें से टोटल राशि में से 1.5 परसेंट जो है काट कर आपको दिया जाएगा। अगर आप दो साल से पांच साल के बीच में आप जो है पैसा निकालते हैं तो जो भी आपका दो साल के में जमा हुआ होगा, या आपने मान लो तीन साल में निकाला तो दो साल और में जो जमा किया होगा पैसा, उसका जितना भी जमा है उसमें से वन परसेंट जो है काट करके आपको मिल जाएगा। तो ये ध्यान रखना है, ये जो है एक साल के अंदर निकालेंगे तो कोई ब्याज नहीं, एक से दो के बीच में निकालेंगे तो वन पॉइंट फाइव परसेंट कट जाएगा, दो से पांच साल के बीच में निकालेंगे तो वन परसेंट कटेगा। ठीक है, इसके बाद आप जो है इस अकाउंट को तीन साल के लिए एक्सटेंड कर सकते हैं। जब आपका अकाउंट पांच साल को, आपके अकाउंट को पांच साल पूरे हो जाते हैं तो आप तीन साल और एक्सटेंड करा सकते हैं। और ये जो है आपको एक्सटेंड कराने के लिए आपको एक साल के अंदर अंदर कराना होगा। जैसे कि मान लो आज आपके अकाउंट को पांच साल हुए तो अब अगले एक साल के अंदर आपको इसको एक्सटेंड कराना पड़ेगा। एक और बात यहां पर ध्यान रखना, जब आप इसको तीन साल के लिए एक्सटेंड कराएंगे तो एक साल पूरा होने पर, यानी कि छह साल पूरा होने पर आप जो है इसमें से सारा का सारा पैसा निकाल सकते हैं, जिसमें से आपका कोई भी पैसा नहीं कटेगा। जैसे कि पहले मैंने बताया था, एक साल के अंदर निकालेंगे तो कोई ब्याज नहीं मिलेगा, एक से दो के बीच में निकालेंगे तो 1.5 परसेंट डिडक्ट होगा, दो से पांच साल के बीच में निकालेंगे तो वन परसेंट डिडक्ट होगा। ऐसा यहां पर नहीं है। मान लो आपने छह साल तक जमा किया, सातवें साल में आपने निकाल लिया सारा पैसा, तो कोई भी डिडक्शन नहीं होगा। इसके बाद कितनी राशि जमा कर सकते हैं, पहले इसमें पंद्रह लाख रुपए जमा करते थे, मैक्सिमम लिमिट जो है पंद्रह लाख थी, मिनिमम एक हजार रुपए थी, यानी कि आपका अकाउंट खुलवाना है तो एक हजार रुपए से खुलवा सकते हैं, और मैक्सिमम पंद्रह लाख थी। अब जो है इसको पंद्रह लाख को बढ़ा करके तीस, तीस लाख कर दिया इसकी जो मैक्सिमम लिमिट है। इसका मतलब कम से कम हजार रुपए और मैक्सिमम लिमिट है तीस लाख रुपए। रिटायर कर्मचारी के लिए जमा की कुल रकम उस रकम से अधिक नहीं होनी चाहिए जो कि उन्हें नौकरी से रिटायरमेंट बेनिफिट के रूप में मिली हो। ठीक है, और कैश, अगर आप इसमें कैश जमा कराते हैं तो आप एक एक लाख रुपए तक कैश जमा करा सकते हैं। अगर एक लाख से ज्यादा जमा कराएंगे तो आपको चेक के माध्यम से ही इसमें पैसा जमा कराना होगा, और जिसको आप हजार के मल्टीपल में ही करेंगे, हजार, दो हजार, है ना, एक लाख, एक लाख एक हजार, एक लाख दस हजार, एक लाख पचास हजार, ऐसा नहीं कर सकते। एक लाख, एक लाख दस हजार पचास ऐसे नहीं कर सकते, है ना, या फिर पिचानवे हजार ऐसे नहीं कर सकते। तो सॉरी पिचानवे हजार कर सकते हैं, लेकिन पिचानवे हजार पांच सौ ये नहीं कर सकते, हजार का मल्टीपल होना चाहिए। इसके बाद बात करें, अगर खाता धारक जिसका अकाउंट अगर उसकी मृत्यु हो जाती है तो जो नामित है, जो नॉमिनी है, उसको पैसा मिल जाएगा, और उसको पैसा लेने के लिए डेथ सर्टिफिकेट जो है जमा करना होगा, डेथ सर्टिफिकेट दिखाना होगा, ठीक है। और ये जो आ, पैसा लेना है तो ये राइटिंग में है ना, लिखित आवेदन भरना होगा, क्लियर है। तो जो नामित है या जो नॉमिनी है उसको जो है डेथ सर्टिफिकेट दिखा करके ही ये पैसा मिलेगा। इसके बाद अगर हम बात करें, ये जो है आपको एक ओवरव्यू देगा कि भाई कंपैरिजन करेगा कि SCSS यानी कि Senior Citizen Savings Scheme और एफडी की स्कीम में क्या डिफरेंस है। देखो आपको यहां पर दिखेगा इसकी जो ब्याज दर है 8.2% है, जबकि एफडी में ये 6.5 टू 7.5% है। मैच्योरिटी पीरियड इसका 5 वर्ष, इसका भी 5 वर्ष। टैक्स लाभ जैसे इसमें है उसमें भी है। यहां पर रिटर्न क्या मिलेगा, टैक्स लगेगा, दोनों में टैक्स लगेगा भाई, आपको अगर रिटर्न मिलेगा वो उसमें तो कोई बात ही नहीं है। मैच्योर होने से पैसे पहला, आ, पहले पैसे निकालें, एक वर्ष के बाद अनुमति है, और कितना टाइम कितना लगेगा, 1.5%, दो साल के बाद निकालेंगे तो 1%, इसमें आप नहीं निकाल सकते। तो इसमें कुछ फायदे हैं, ठीक है। इसके जैसा कि सबसे बड़ा फायदा तो ब्याज दर का ही है। इसके बाद ये जो है थोड़ा सा क्रिस्प है जो मैंने आपको अभी डिटेल में समझाया। यहाँ पर मोटे मोटे तौर पर इस स्लाइड में वही सारी बातें लिखी हैं जो मैंने आपको एक्सप्लेन करी हैं। जैसे इस साल के क्वार्टर में 8.2%, 5 वर्ष तक आप इसको लॉक कर सकते हैं, मिनिमम हजार रुपए से इसको खुलवा सकते हैं, मैक्सिमम 30 लाख रुपए, सुरक्षित और विश्वसनीय निवेश है, टैक्स में आपको फायदा मिलेगा, एफडी और सेविंग अकाउंट के मुकाबले ज्यादा रिटर्न है, 2 वर्ष पूरा होने से पहले पैसा निकालने पहले निकालने पर जमा राशि का 1.5%, 2 वर्ष के बाद निकालने पर 1%, पहले निकालेंगे एक साल से पहले तो कोई कोई पैसा नहीं मिलेगा, मतलब आपको अपना पैसा मिलेगा, ब्याज का पैसा नहीं मिलेगा। तो दोस्तों ये था आज की इस वीडियो में Senior Citizen Savings Scheme के बारे में, यानी कि वरिष्ठ नागरिक बचत योजना के बारे में। अगर आपको इसके बारे में कोई भी डाउट है, कोई जानकारी चाहिए तो आप जो है इसी वीडियो में नीचे कमेंट करिएगा और मैं आपको वो जानकारी प्रोवाइड कर दूंगा। तो दोस्तों चलिए मिलेंगे हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, tata, take care, जय हिंद।